पूरी दुनिया को अलट कर दिया है कि अगर जंग में हमास और इरान जीते तो याद रखेगा पूरी दुनिया में हमास जैसे लड़ाके पैदा हो जाएंगे और कई देशों पर 7 अक्टूबर जैसे हमले होंगे नेतनियाहू के इस बयान के आने के बाद एक्सपर्ट्स ये दावा कर रहे हैं कि अगले 48 घंटे बेहत भीशन खूनी जंग आगे हो सकती है भीशन के उी प्यान luxe में अखड़ का कि भीशनी खन्टिक लिच्से कि अएनी तेद्म का कि भीशन के खित्तिता क्षिएRI इसरेल को मिटा देंगे हमास और इरान चार दिन का सीज़ फायर क्या इसरेल पर भारी पर रहा है दुनिया भर के वार एक्सपॉर्ट्स का साफ कहना है कि चार दिन के सीज़ फायर में हमास को जबरदस्त हमले करने के लिए फिर से आकसिजन मिल गई है खबरें तो यहां तक आ रही हैं कि रूस के वेगनर ग्रुप के कमांडर और लड़ा के भारी हथियारों के साथ हमास के कमांड सेंटर में पहुँच चुके हैं जबकि चीन ने इस दोरान हमास की सुरंगों में ऐसे खुफिया नेटवाक बना दिये हैं जो इस्रैली टैंकों और पैदल सेना के लिए काल साबित होंगे जबकि दूसरी तरफ हीरान ने हमास को नई तरह की सैकडों में साइलें, लंबी दूरी के रॉकेर और भारी हथियारों की एक बहुत बड़ी खेप गाजा पहुचा दी है दावा तो यहां तक किया गया है कि एरान ने अरब और मुस्लिम देशों को साफ साफ कह दिया है कि हम सीजफायर की आड में इस्रैल के खूनी गुनाहों को रत्ती भर माफ नहीं करेंगे और इस्रैल पर साथ अक्टूबर जैसे दरजनों भी शनहमले होंगे इस वक्त इस्रैल के डिर्ड लाग सैने को राट सो टैंक घाजा पट्री वेस्ट बैंक में मौझूद है खबरें तो यहां तका रही है कि इस्रैल ने सीजफायर पूरा होने से पहले ही हमास के ओपर जबरदस्थ हमले शुरू कर दिये हैं ताकि हमास साथ अक्टूबर जैसा हमला इस्रैल पर ना कर सके जबकि दूसरी तरफ हमास, हेजबुला और हूथी मिलकर इस्रैल पर हमले कर रहे हैं जो साफ साफ संकेत हैं कि ना तो हमास हार रहा है और ना ही हेजबुल्ला और हूथी के लड़ाके इसरेल पर हमला करने से हिचक रहे हैं क्योंकि इरान इस स्वक्त गाजा युद्ध का बॉस बन चुका है यही वज़े है कि इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहु ने एक ऐसा बयान दे दिया है जो इसरेल के वजूद से जोड़ गया है इसरेल के हार पर नेतन्याहु का कबूल नामा इस्रेली प्रधानमंत्री बेनमीन नेतन्याहु ने गाजा युद्ध को लेकर इस्रेली मीडिया में बड़ा लेक लिखा है नेतन्याहु ने गाजा युद्ध पर लिखा है कि एरान की शैतानी धोरी बन चुका है हमास नेतन याहू ने दुनिया को जेतावनी थी कि अगर हमास इरान युद जीत गए तो अकला नंबर बाखी देशों का होगा बेनमी नेतन याहू ने ये भी लिखा है कि हमास ने 7 अक्टूबर को जिस तरह आतंत मचाया वो हमें दिखाता है कि अच्छा भविश्य तभी संभव जब सब ये दुनिया इन जंगलियों के खिलाफ लड़ेगी नेतन याहू ने अलर्ट करते हुए ये भी लिखा है कि कुछ लोगों को लगता है कि हम आराम से अपनी जिंदगी में रहेंगे और बुराई खत्म हो जाएगी तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है घाजा में अब तक 15,000 के करीब लोग मारे जा चुके हैं इस्रेली सेना और इस्रेली सरकार दोनों ही इस स्वक्त भयंकर प्रेशर में है एक तरफ हमास का पूरी तरह से खत्मा करने का दबाओ इस्रेल की 3 लाख के सेना पर है तो वहीं दूसरी तरफ इस्रेल की नेतन्याहु सरकार पर अंतराश्रिय दबाओ बढ़ता जा रहा है कि वो अपने हमले बंद करे, जंग को रोके लेकिन इधर जंग को अंजाम तक पहुँचाने का जुनून इस्रेल पर बहुत भारी बढ़ रहा है जबकि दूसरी तरफ इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने इस्रेल को धम की दे दी है कि इरान घाजा में गिराए गए इस्रेल के एक एक बम और लाशों का पूरा हिसाब इस्रेल से लेगा और इस्रेल को घाजा में खून खराबे की कीमत चुकानी पड़ेगी देखिए इरान के सुप्रीम लीडर ने क्या कहा है इरानी सर्वोचनेता अली खामनेई ने एक्सपर एक पोस्ट में इस्रेल को घाजा युद्ध पर चितावने दी है अली खामनेई ने लिखा है कि घाजा पटी में आईडियेफ के हमले पर तगड़ा जवाब जरूर मिलेगा खामनेई ने लिखा है कि घाजा में इस्रेल की भीशन बंबारी उस करारी हार के भरबाई नहीं कर पाएगी जिस करारी हार का सामना इसरेल को 7 अक्टूबर को करना पड़ा था इरानी सर्वोच नेधा अली खामनेई ने दावे के साथ लिखा है कि इसरेल अमेरिका के समर्थन के बिना कुछ भी नहीं है और कुछी दिनों में इसरेल चुप होने को मजबूर हो जाएगा अगर हम आकणों के हिसाब से देखें तो इसरेल ने उत्तरी घाजा से 11 लाक लोगों को जबरन दक्षुनी घाजा की तरफ भागने को मजबूर कर दिया है जबकि उत्तरी घाजा में मौजूद 35 में से 25 अस्पता इसरेली हमले में तबाह हो चुके है 24,000 के करीब उत्तरी घाजा की इमार्थों को इसरेल ने मिसायल और बम धमाकों से उड़ा दिया है जबकि सबादो लाक के करीब इमार्थें अब रहने लायक नहीं बची है लगभग 10,000 हमास लड़ाके अब तक इसरेली सेना मारने का दावा कर चुके है लेकिन जबरदस्ट प्रिशब में चार दिन का सीज फायर इसरेल की देड़ महीने की रहनक और जीत पर पानी फिर रही है इसलिए इसरेली सेना के टॉप कमांदरों ने कहना शुरू कर दिया है कि सीज फायर के दौरान इसरेली सेना भीशन हमले की जबरदस्ट तयारियां कर रही है इसरेली सेना के प्रवक्ता रियर एद्मिरल डैनियल हगारी में साफ साफ कहा यहम सीजवार में हमास बर वी शरहम लेकितलियारी मेज़ोटे इस्राइल को मिटादेंगे, हमास और इराग बमालख यमी अफूगा, चाहल यसलिम अपार हुगा तामुछनोत लशलबी हमलखमा अबाइम कुछों चाहल मुछनीम औरूखीम बेकोल अजीरोत हमदिनियोत शलानों बुरा, निफ़ाल के नेगट कोल इयूम लमदिनत इस्राइल अब सवाल उड़ता है, कि अगर इस्राइल सीजवार के दोरान भी लेकि लगातार तीज हमले कर रहा है, तो फिर हमास क्या कर रहा है? बश्यमी मीडिया के दावों के मताबर सीजवार का फाइदा हमास के लादेन के नाम से मशूख याया सिनवार उठाना चाहता है इसराइल के एक अखबार के दावे के मताबर, इसराइल की रक्षा विभार के अधिकारियों को लगता है कि घाजा में हमास का चीफ याया सिन्वार दक्षणी घाजा पट्टी में मानुई संकट का फायदा उठाने की कोशिश में है इस रणनीती के तहट खान योनस का लादेन कहा जाने वाला याया सिन्वार इस्रैली रक्षवनों पर इतना अंतराश्य दबाव डालना चाहता है कि आगे अपने अभियान को देज ना कर सके खान योनस ही सिन्वार का मुक्ष कमान्ड सेंटर है माना जा रहा है कि दबाव में इस्रैली सीना अपिक्षा कृत सीमित ऑपरेशन के लिए तयार हो सकती है जिससे हमास को कोई खास मुक्सान नहीं होगा इस्रैली अपसरों का मानना है कि सिन्वार युद्ध विराम के बाद जमीनी अभियानों को भिर से शुरू करने में देरी कराने की योजना बनाने में जोर शोर से जुटा है आप कुछ पॉइंट से समझ लीजिए हमास का लादें या या सिन्वार उत्तरी गाजा के बज़ा है दक्षनी गाजा को बचाने पर अब क्यों जोर दे रहा है सीज़ फायर की वज़े से खान योनुस या राफा को निशाना बनाने की बज़ा है इस्रैली सेना नुसरा अल भुरायज और दीर अल बलाह जैसे इलाफों पर ही सीमिक हमले करपा रही है इस्रैली सेना दक्षनी गाजा के गैर मानली अक्षित्रों में सीमिक अभियान चलाने को मजबूर हो रही है इसका नुकसा आइडिय तो ये हुरा है कि हमास इस्रैल के भीशन हमलों से बच रहा है और हमास का लादे याया सिन्पा एक बठ्धिर से दक्षनी गाजा में हमास की सैन्य टाकत को मजबूर करने में चुटा है इस्रैल को मिटा देगे हमास और इरा इस वीडियो में दिखाया गया है कि हमास के लड़ाके अचानक तबाफ एमार्टों से बाहर भी खलकर RPG फायर कर रही है या फिर टैंकों पर सीधे रॉकेटों से हमले कर रहे है जब की जमीन पर इस्रैली सेना का एक वीड वैदल सैनिक नहीं दिखता है इस्रैली सेना पूरी तरह से या टैंक के अंदर है या फिर किसी बखतर बंद वाहन के अंदर हमास के लड़ाकों से जंग कर रही है हमास के इस खुफिया युद्ध में इस्रैली सेना के एक पसीने छोड़ा दी है चार दिन के सीजफ फायर के बाद जब दुबारा से इसरैली सेना घाज़ा शहर और उत्तरी घाज़ा के बहट अंदरुमी हिस्सों पर हमला करेगी तो उस वक्त हमास और ज्यादा खातक हमले इसरैली सेना पर जरू खरेगा लगन इस्राइली सेना जबी दावा कर रही है, वसी जफायर किबा हमास कहात मापूरी तरह से होजा शियुग वूलोट बतुखेब, लामशिक बमामाथ ऐल्योन, लाशवाट खतुफेब, लागिया लारता एज़ूरित वहीं हमास का दावा है कि इस्राइल सेना युद वेराम को तोड रही है, और हमास पर हमले कर रही है हमास के इस दावे में दम नजर आता है, क्योंकि इस्राइली सेना का दावा है कि पिछले दस घंटे की भीशन जंग में हमास के दरजनों लड़ाके बारे गए है आईडियाफ के मुक्ष पैदल सेना एकाईव में से एक है, नाखल ब्रिगट के सैनिकों ने उत्तरी घाजा के पश्चिम में जबालिया पर भीशन हमला किया जबालिया में आउट पोस्ट 17 पर आईडियाफ में हमास लड़ाकों को मार तर कपचा कर दिया है आईडियाफ पाइटर जेट में सेंट्रल कैम ब्रिगट में हमास की एंटी टैंक मिसाइल योनित के प्रमोग एब्राहिम अबू मगसीब को मार डाला अब ऐसे हालात में अंदाजा लगाया जा सेटा है कि इसरेल के लिए घाजा युद्ध कितना भारी पढ़ रहा है इसलिए नेतनियाहू को लिखना पड़ा है कि अगर इरान और हमास जीतते हैं तो फिर इसरेल का बिनाश तैय है